हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे ABCD और कलर्स के नेम जानेंगे। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कलर्स के नेम। ये देखिए कौन सा कलर है, ये है रेड कलर, ये है orange colour, green colour, white colour, brown colour और ये कौन सा कलर है, ये है येलो कलर। तो आइए अब हम ABCD में कलर को फिल करते हैं। तो बच्चों पहले क्या आता है, पहले आता है ए और ये कौन सा कलर है, रेड कलर है। तो ए में हम करेंगे रेड कलर। ए फॉर क्या होता है, ए फॉर होता है एंट। एंट मीन्स होती है चींटी। क्या होती है एंट मीन्स? एंट मीन्स चींटी होती है। तो देखिए ए में कौन सा कलर फिल हुआ है, रेड कलर। ए के बाद क्या आता है बच्चों, ए के बाद आता है बी। तो आइए हम बी में कौन से कलर को फिल करते हैं, ऑरेंज कलर को। बी फॉर क्या होता है, बी फॉर होता है बैट। बैट मीन्स होता है बल्ला। क्या होता है बैट मीन्स? बैट मीन्स बल्ला होता है। तो बी, बी में हम लोग कौन से कलर को फिल करते हैं, ऑरेंज कलर को। बी के बाद क्या आता है बच्चों, बी के बाद आता है सी। तो देखिए ये कौन सा कलर है, ये है ग्रीन कलर। तो सी में हम करेंगे ग्रीन कलर को। सी फॉर क्या होता है, सी फॉर होता है कैरोट्स। कैरोट्स मीन्स होता है गाजर। क्या होता है कैरोट्स मीन्स? गाजर होता है। तो देखिए सी में हम कर दिए ग्रीन कलर। सी के बाद क्या आता है बच्चों, सी के बाद आता है डी और ये है व्हाइट कलर। तो डी में हम करते हैं व्हाइट कलर। डी फॉर क्या होता है, डी फॉर होता है डंकी। डंकी मीन्स होता है गधा। क्या होता है डंकी मीन्स? डंकी मीन्स गधा होता है। तो डी में देखिए व्हाइट कलर फिल हो गया। डी के बाद आता है ई। क्या आता है? ई आता है। और ये है देखिए ब्राउन कलर। तो ई में हम करते हैं ब्राउन कलर को। ई फॉर क्या होता है, ई फॉर होता है इग। इग मीन्स होता है अंडा। क्या होता है इग मीन्स? इग मीन्स अंडा होता है। तो देखिए ई में ग्री ब्राउन कलर फिल हो गया। ई के बाद आता है बच्चों एफ। क्या आता है? एफ आता है और ये है येलो कलर। तो एफ में हम करते हैं येलो कलर। एफ फॉर होता है फैन। फैन मीन्स होता है पंखा। क्या होता है फैन मीन्स? फैन मीन्स पंखा होता है। एफ के बाद आता है जी और ये है देखिए रेड कलर। कौन सा कलर है? रेड कलर। तो जी में हम करेंगे रेड कलर को। जी फॉर क्या होता है? जी फॉर होता है ग्रेप्स। ग्रेप्स मीन्स होता है अंगूर। तो जी में हम कौन से कलर को फिल करते हैं? रेड कलर को।
जी के बाद क्या आता है बच्चों? जी के बाद आता है एच। क्या आता है? एच आता है। तो एच में हम करते हैं ऑरेंज कलर को। एच फॉर क्या होता है? हैंड। हैंड मीन्स होता है हाथ। क्या होता है हैंड मीन्स? हैंड मीन्स हाथ होता है। तो देखिए एच में हम कौन से कलर को फिल किए हैं? ऑरेंज कलर को। एच के बाद क्या आता है? एच के बाद आता है आई और ये है व्हाइट कलर। तो आई में हम व्हाइट कलर को फिल करते हैं। I for होता है आइसक्रीम। आई के बाद क्या आता है? जे आता है और ये है देखिए ब्राउन कलर। तो जे फॉर क्या होता है बच्चों? जे फॉर होता है जोकर। क्या होता है J for? J for joker होता है। तो जे में देखिए ब्राउन कलर फिल हो गया। जे के बाद आता है के। तो आइए हम के में कौन से कलर को फिल करते हैं? येलो कलर को। के फॉर क्या होता है? के फॉर होता है किंग। किंग मीन्स होता है राजा। क्या होता है किंग मीन्स? राजा होता है। तो देखिए के में येलो कलर फिल हो गया। के के बाद आता है एल। क्या आता है? एल आता है। तो आइए हम एल में करते हैं रेड कलर। एल फॉर क्या होता है? एल फॉर होता है लेमन। लेमन मीन्स होता है नींबू। क्या होता है लेमन मीन्स? लेमन मीन्स नींबू होता है। एल के बाद आता है बच्चों एम। तो आइए हम एम में कौन से कलर को फिल करते हैं? ऑरेंज कलर को। एम फॉर क्या होता है? एम फॉर होता है मैंगो। मैंगो मीन्स होता है आम। क्या होता है मैंगो मीन्स? मैंगो मीन्स आम होता है। तो देखिए एम में हमने कौन से कलर को फिल किया है? ऑरेंज कलर को। एम के बाद क्या आता है? एम के बाद आता है एन और ये है ग्रीन कलर। तो एन में हम करेंगे ग्रीन कलर। एन फॉर क्या होता है? एन फॉर होता है नेस्ट। नेस्ट मीन्स होता है घोंसला। क्या होता है बच्चों नेस्ट मीन्स? नेस्ट मीन्स घोंसला होता है। तो देखिए एन में ग्रीन कलर फिल हो गया। एन के बाद क्या आता है? एन के बाद आता है ओ। तो देखिए ओ में हम करेंगे व्हाइट कलर। ओ फॉर क्या होता है? ओ फॉर होता है ऑनियन। ऑनियन मीन्स होता है प्याज। क्या होता है बच्चों ऑनियन मीन्स? प्याज होता है। तो देखिए ओ में व्हाइट कलर फिल हो गया। ओ के बाद आता है पी और ये है ब्राउन कलर। कौन सा कलर है? ब्राउन कलर है। पी फॉर क्या होता है? पी फॉर होता है पिकाक। पिकाक मीन्स होता है मोर। क्या होता है पीकॉक मीन्स? पीकॉक मीन्स मोर होता है। तो देखिए पी में कौन सा कलर फिल हुआ है? Brown colour.
तो बच्चों, आप लोग भी ऐसे पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू.